नमस्कार दोस्तों, Upadhyay Learning Concepts में आपका स्वागत है। आज बेसिक कैलकुलेशन का पार्ट सिक्स है। अगर आपने पिछले पांच पार्ट नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां जाके उन्हें देख सकते हैं। ठीक है, तो आज का जो पार्ट है वो स्क्वायर रूट का है, वो भी किसी परफेक्ट स्क्वायर नंबर के लिए। परफेक्ट स्क्वायर नंबर आपके सामने होगा तो उसका रूट कैसे निकालोगे। ध्यान रहे कि ये नॉन परफेक्ट स्क्वायर के लिए नहीं है। आप, मैं कुछ आपके सामने देखो एग्जाम्पल बताता हूं, फिर देखते हैं आप कैसे इसको निकाल पाते हो। तो देखिए ये चार स्क्वायर आपके सामने हैं और आप इनको कितना जल्दी से निकाल सकते हो। आप अगर इसको देखोगे तो देखते ही बता दोगे कि ये इकतालीस का है, ये आप देखते ही बता दोगे कि उनचास का है, ये आप देखते ही बता दोगे कि ये छप्पन का है, ये आप देखते ही बताओगे कि ये चौवन का है। अब आपको लग रहा होगा कि सर इतना जल्दी, हाँ बिल्कुल इतना जल्दी ही निकालोगे, घबराने की ज़रूरत नहीं। ठीक है, तो मैं कुछ कंसेप्ट बताऊंगा, उसको ध्यान से समझिएगा। ये इतना जल्दी निकालने के लिए हार्डली सेवन से एट सेकंड्स आपको लगेंगे, ध्यान रखना। लेकिन कंसेप्ट को ध्यान से समझना, उसको समझना बहुत ज़रूरी है, उसको समझने में टाइम आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ मैंने ना कुछ बेसिक बेसिक से स्क्वायर लिखे हैं और उनके नम, ये नंबर हैं one two three four five six seven eight nine तक ही मुझे ज़रूरत है मोस्टली, लेकिन टेन इलेवन ट्वेल्व के भी लिख लिए हैं। इसके बाद में मैंने यहाँ स्क्वायर लिखे हैं, इनका स्क्वायर वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, फोर थ्री का स्क्वायर और डैश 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 नाइन का स्क्वायर एट्टी वन। इसके आगे भी आपको देख सकते हो। ठीक है, कंसेप्ट को ध्यान से समझना। आप अगर इसके इकाई के अंक को देखोगे, क्या बोला, इकाई का अंक थ्री सेवन और एट नहीं दिखेगा। ये आप इकाई के अंक पर अगर आपको टू थ्री सेवन एट मिल जाए तो आप समझ लेना कि वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। हालांकि मैं एक वीडियो इस बात पे भी बनाऊंगा कि कौन सा नंबर परफेक्ट स्क्वायर है और कौन सा नहीं। फिलहाल लेकिन मैं स्क्वायर रूट निकालने की बात कर रहा हूं। तो ये अगर आपको इकाई के अंक पर मिल जाए तो आप समझ लीजिएगा कि नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अब देखो, अगर इकाई के अंक पर आपको वन मिलता है तो वो दो नंबर का स्क्वायर होगा, या तो वो वन का होगा या वो नाइन का होगा। अगर फोर मिल जाता है या तो वो टू का होगा या फिर वो एट का होगा। अगर नाइन मिल जाता है तो वो थ्री का होगा और सेवन का होगा। सिक्स मिल जाता है तो फोर का होगा और सिक्स का होगा, और फाइव मिल जाता है तो वो फाइव का ही होगा। अब मैंने आपके सामने जो स्क्वायर रूट पहले लिए थे मैं उनको लेता हूं, फिर देखिए कि वो कैसे मैंने सॉल्व किए थे इतना जल्दी से।
चौबीस जीरो एक देखिए, इसका भी इकाई पेयरिंग कर ली पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर वन और नाइन लिख लिया। बात क्लियर हुई। अगर आप जीरो वन को देखते हो या तो वन का होगा या नाइन का, इसे भूल जाओ। चौबीस चेक करो कहाँ लाई कर रहा है। चौबीस चार और पाँच के बीच में लाई कर रहा है। जिन दो नंबरों के बीच में लाई करेगा उनमें से मुझे छोटा नंबर पिकअप करना है। तो चार और पाँच के स्क्वायर के अंदर लाई कर रहा है तो इसका छोटा नंबर चार है, तो ये तो चार आ जाएगा। इसके बाद अब आप ये देखो कि चौबीस इसके नज़दीक है या इसके नज़दीक है, तो आप देखोगे चौबीस तो पच्चीस के नज़दीक है, पच्चीस के नज़दीक है तो इसका मतलब मेरा नंबर बड़ा है, बड़ा नंबर है तो मैं बड़े नंबर में इनमें से कोई बड़ा नंबर उठाऊंगा। बड़ा नंबर क्या है मेरा, नाइन। तो अभी देखो एग्जाम्पल और लिया है, एक एग्जाम्पल और लिया है, इसको देखते हैं। फोर है तो यार ये या तो ये किसका होगा फोर, या तो ये टू का होगा या ये एट का होगा। इकाई का अंक चेक करना है सबसे पहले आपको, ठीक है। या तो ये टू का होगा या ये एट का होगा। इसका काम इस पेयर का खत्म हो गया। अब आ जाते हैं ट्वेंटी सेवन पे। ट्वेंटी सेवन देखो स्क्वायर वाली लाइन में कहाँ लाई कर रहा है। अरे आप कहोगे कि सर पच्चीस और छत्तीस के बीच में लाई कर रहा है, यानी फाइव और सिक्स के बीच में लाई कर रहा है। जब ये फाइव और सिक्स के बीच में लाई कर रहा है, जिनके बीच में लाई करता है उसमें से छोटा नंबर पिकअप करते हैं। इस प्लेस के लिए मैं जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नंबर पिकअप कर रहा हूं, और छोटा नंबर कितना है, फाइव। इसके बाद में ये जीरो फोर, सॉरी, इसके बाद में ये सत्ताईस देखो पच्चीस के ज़्यादा करीब है या छत्तीस के, तो आप देखोगे कि ये तो पच्चीस के ज़्यादा करीब है, पच्चीस के करीब है तो इन दोनों में से छोटा नंबर पिकअप कर लो। ये कितना आ गया आंसर, बावन आ गया। बात क्लियर हुई, यहां तक कोई दिक्कत किसी को? इसके बाद में आ जाते हैं, देखो फिर से ये एग्जाम्पल है, ये फोर है तो यानी फिर से ये टू का होगा और एट का होगा। अब ये थर्टी थ्री है तो थर्टी थ्री देखो कहाँ लाई कर रहा है, ये फिर से फाइव और सिक्स के बीच में ही लाई कर रहा है, पच्चीस और छत्तीस के बीच में ही तो लाई कर रहा है। तो इसका मतलब जिन दोनों के बीच में लाई करता है उनमें से तो मैं इस पेयर के लिए तो मैं छोटा नंबर पिकअप करता हूं। इसके बाद में ये इस वाले प्लेस के लिए टू और एट में से मुझे एक को चुनना है। अब देखो ये फाइव, ये जो नंबर है थर्टी थ्री किसके नज़दीक है, पच्चीस के या छत्तीस के? तो आप कहोगे कि सर ये तो छत्तीस के नज़दीक है, पच्चीस से दूर पड़ रहा है और छत्तीस के नज़दीक पड़ रहा है, इसका मतलब इसमें से मैं बड़े वाले नंबर को पिकअप करूंगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। यही आंसर है फिफ्टी एट का। याद रखें कि ये भी जो कुछ बता रहा हूँ ये परफेक्ट स्क्वायर के लिए ही है। और देखिए एग्जाम्पल मैं काफ़ी सारे एग्जाम्पल कराऊंगा।
अब देखो 29 है, 53 29, ये भी एक परफेक्ट नंबर है। जब परफेक्ट नंबर है तो सिंपल सी बात ये है, आप यूनिट प्लेस चेक करो, यूनिट प्लेस क्या है, 9, या तो ये 3 का है या फिर ये 7 का होगा। अरे बात क्लियर हुई? तो भाई सिंपल सी बात ये है कि आप इस वाले पॉइंट को छोड़ दो, अब 53 को पकड़ो। 53 कहाँ लाई कर रहा है, 7 और 8 के बीच में लाई कर रहा है। जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नंबर पिकअप करो, यानी मैंने यहाँ से 7 पिक कर दिया। इसके बाद में आपको एक चीज़ और देखनी है कि ये किसके करीबी है। आप देख रहे हो कि ये 49 के ज़्यादा करीबी है, 64 से तो दूरी पे है। इसका मतलब इन दोनों में से मुझे छोटा नंबर पिकअप करना है। आप यहाँ पे आ जाइए। अब आप इसको देखोगे तो भाई ये भी 3 और 7 का ही बन रहा है, इसका काम खत्म हुआ। 59 देखो कहाँ लाई कर रहा है, फिर से 7 और 8 के बीच में ही लाई कर रहा है। तो जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नंबर तो यहाँ उठा के रख लेते हैं। अब बारी आई कि इनमें से क्या रखें। अगर ये नंबर मेरा बड़े नंबर के करीब है तो मैं बड़ा नंबर रखूंगा, अगर ये नंबर मेरा ये नंबर मेरा बड़े नंबर के करीब है तो बड़ा लिखूंगा, और छोटे के करीब है तो छोटा लिखूंगा। <coughs> तो अब आप इसके बाद में ये देखिए 59 64 के ज़्यादा करीबी जा रहा है, इसका मतलब इसमें से मुझे बड़ा नंबर उठाना है, तो ये कितना आ जाएगा, 77 का आ जाएगा। काम ख़त्म हुआ। इसके बाद में मैं एक मेथड और बताता हूँ आपको, एक तरीका और बताता हूँ। अगर आप ये चीज़ जानने में असमर्थ हैं कि किसके नज़दीक है, ये नहीं चेक करना चाहते इस वाले प्लेस के लिए, तो आप एक काम किया करो, जिन दोनों नंबरों के बीच से उठा रहे हो ना उनका मल्टीप्लाई कर लो। 7 8 का मल्टीप्लाई किया 56। अब देखो 56 बढ़ा या 53, मेरा नंबर 53 था, ये छोटा है जो मल्टीप्लीकेशन से, तो इसका मतलब मैं इसमें से तो छोटा उठाऊंगा। अगर आपने यहाँ से फिर से किया तो ये फिर से 56 आ जाएगा। अब आप 56 का 59 से मल्टीप्लाई करोगे तो मेरा नंबर जो दे रखा था वो 59 बड़ा आ गया, बड़ा आ गया तो इनमें से मैं बड़े को पिकअप करूंगा। इस वाले प्लेस पे कोई चेंजेस नहीं आएगा, ये वाला प्लेस जिन दो नंबरों के बीच में आ रहा है उनमें से छोटे नंबर पे ही होगा। बात समझ में आई? चलिए नेक्स्ट दो चार एग्जाम्पल और देख लेते हैं। अब देखो भाई फिर से एक एक स्टेप समझ लो इन दोनों एग्जाम्पल में। तो ये तो 6 है, या तो ये 4 का होगा या 6 का होगा। इकाई का अंक चेक किया मैंने, ये भूल जाओ। 40 को चेक करो कहाँ लाई कर रहा है, तो भाई 6 और 7 के बीच में लाई कर रहा है इस बार तो ये, तो जिन दोनों के बीच में लाई कर रहा है उनमें से छोटा नंबर आप इसकी जगह लिख दो, तो ये तो 6 आ गया। इसके बाद आप ये देखो कि 40 किसके करीबी है, 6 के या इसके। यहाँ आप कंफ्यूज हो जाओगे कि यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग लगभग मिड से में आ रहा है। तो आपको मैंने जो दूसरा तरीका बताया मल्टीप्लीकेशन वाला, 6 और 7 का मल्टीप्लाई कर लो, जिन दोनों नंबरों के बीच में आ रहा है उनका मल्टीप्लाई कर लो। 42 आ रहा है, भाई देखने से मुझे क्या लग रहा है, मेरा नंबर इस मल्टीप्लीकेशन से छोटा आ रहा है ना, मेरा नंबर छोटा है तो मैं चार पिकअप करूंगा। अगर ये अगर ये बड़ा आ जाएगा मेरा नंबर मल्टीप्लीकेशन से तो मैं छः पिकअप लेता। आप इसको देखिए भाई, ये भी चार और छः का होगा क्योंकि इकाई का अंक चार और छः है। इसके बाद में आप इसको भूल जाओ, फोर्टी थ्री कहाँ लाई कर रहा है, छः और सात के बीच में ही लाई कर रहा है। जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नंबर पिक करते हैं। छोटा नंबर क्या है मेरा, छः आ गया। अब देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई किया, छः सत्ते कितना होता है, बयालीस। जब ये बयालीस किया तो आप चेक करो मेरा नंबर इस मल्टीप्लिकेशन से बड़ा है या छोटा, तो आप देखोगे कि मेरा नंबर तो बड़ा आ रहा है, बड़ा आ रहा है तो इसका मतलब मैंने बड़े वाला नंबर पिक कर लिया, ये आंसर आ गया। मैं उम्मीद तो करता हूँ कि आप समझ गए होगे, अगर नहीं समझे हो तो थोड़ा सा और देख लो। और ले लेते हैं दो एग्जाम्पल। नाइन का आप देख रहे हो तो ये या तो थ्री का होगा या सेवन का होगा। यहां देख लिया करो, ये लिस्ट थोड़ी देर में आपको याद हो जाएगी जब आप प्रैक्टिस करोगे घर पे तो। इसके बाद अब आपको ये इससे कोई लेना देना नहीं, सेवेंटी फाइव को उठाओ। भाई सेवेंटी फाइव कहाँ लाई कर रहा है, आठ और नौ के बीच में लाई कर रहा है। स्टेप क्या था कि जिनके बीच में लाई करे उनमें से मुझे छोटे वाला नंबर उठाना है, तो मैंने आठ उठा लिया। अब जिनके बीच में लाई किया था उन नंबरों का मल्टीप्लाई करके देखो, ये कितना आ रहा है, बहत्तर। जब आप देख रहे हो कि मेरा नंबर तो बड़ा आ रहा है जो मल्टीप्लिकेशन है, तो मैं बड़े वाले नंबर को पिकअप करूंगा, इसके लिए ये आ गया मेरा आंसर। अगर आप इसको देखते हो तो ये तो चार और छः का है, आप इसको भूल जाओ। अठासी, अब अठासी कहाँ लाई कर रहा है भाई, नौ और दस के बीच में लाई कर रहा है, तो जिनके बीच में लाई करता है तो मैंने उनका नंबर लिख दिया, उनमें से छोटा नंबर लिख दिया। इसके बाद इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, नौ धाम नब्बे। अब आप एक बात बताओ, नब्बे बढ़ाया मेरा मल्टीप्लिकेशन, आप कहोगे कि मेरा मल्टीप्ली मेरा नंबर तो छोटा बढ़ रहा है, जब मेरा नंबर छोटा है तो मैं छोटे वाले नंबर को पिक करूंगा यहाँ से, ये आ गया चौरानवे का आंसर। ठीक है, अब देखते हैं बड़ी डिजिट का। देखो पांच डिजिट में आपको क्या करना है, आप इसकी पेयरिंग इधर से तो एक बार पेयरिंग बच गई, उसके बाद में जो बच जाए उसको एक ही पेयर में ले लो। अब ये छः है, या तो ये चार का होगा या ये छः का होगा। अब इसके बाद में आप इस पेयर को भूल जाते हो। एक सौ बारह नंबर कहाँ आएगा, आप देखोगे कि दस और ग्यारह के बीच में लाई कर रहा है, यानी आपको जितने स्क्वायर याद होंगे फिफ्टी सिक्सटी तक, तो आप ये जज कर पाओगे कि किस स्क्वायर के बीच में आ रहा है। तो इस वजह से आपको फिफ्टी से सिक्सटी तक के स्क्वायर याद होना आवश्यक है। यहाँ आप देख रहे हो कि दस और ग्यारह के बीच में लाई कर रहा है, तो इनमें से आप छोटा नंबर पिक करते हो, तो इसकी जगह तो आ जाएगा दस। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करके देखा तो ग्यारह धाम एक सौ दस, अब आपने देखा कि ये मेरा नंबर बड़ा है, मल्टीप्लीकेशन से नंबर बड़ा, इसको ध्यान नहीं देना, केवल इतने पे ध्यान देना, ये बड़ा है। ये जब बड़ा है तो इसका मतलब मैं बड़े वाले नंबर को पिकअप पिकअप करूंगा, आंसर आ जाएगा 106। देख लिए, अब आप देखते हैं इसको, तो या तो ये वन का होगा या नाइन का होगा। तो बड़ी सिंपल सी बात ये है कि इसको अब भूल जाओ, 118 को चेक करोगे ये कहाँ लाई कर रहा है, ये फिर से 10 और 11 के बीच में लाई कर रहा है, तो जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नंबर पिकअप करते हैं। वैसे भी आप देख रहे हो कि 118 तो 11 के करीब ही जा रहा है, 121 के करीब ही जा रहा है, तो सीधे सीधे आप 9 उठा सकते हो। अगर आपको फिर भी दिक्कत आ रही है तो 11 और 10 का मल्टीप्लाई कर दो, 110, 110 को आपने कंपैरिजन किया 118 से, ये छोड़ के, तो मेरा नंबर बड़ा आ रहा है, नंबर बड़ा है तो मैंने बड़े से मल्टीप्लाई कर दिया। इसके बाद में मैं चार पांच आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं जिनको आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, ठीक है। अब आपके लिए मैंने ये चार एग्जाम्पल लिखे हैं, इनका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। अगर आपने एक एक स्टेप को फॉलो किया तो थोड़ा सा प्रोसीजर समझने में हो सकता है आपको डिफिकल्ट लग रहा हो, लेकिन समझने के बाद मैं गारंटी देता हूं कि ये आंसर आप सेवन से एट सेकेंड में खुद ही दे देंगे और आप इसे आंसर को कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ठीक है। अगर आपको लगता है कि ये चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, लोगों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए वीडियो को। Thank you.